किसान भाईयों नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारी यूटूब चैनल पारमेंट फार्मिंग 2020 में दोस्तों इस वीडियों हम बात करने वाले हैं कि हम अपनी गेहूं या सर्शों या किसी भी फसल की उपज़ को किस तरह बढ़ा सकती हैं में हमारा पोकस आज गेहूं की फसल की तरफ रहेगा तो चली दोस्तों गुविनादरी की वीडियो शुरू करते हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं साद 1970 के बाद हरित करांती ने यानि ग्रीन डेवलिशन ने हमारे सभी की जेवन को बदल दिया क्रीशी को एक नए मोड की तरफ ले गया जिसके अंदर अधिक उत्पादम देने वाले वीजों का उपयोग अधिक फर्टिलाजर का उपयोग खाट का उपयोग और नए नए तकनीक का उपयोग करके हम हमारे पैदावार को बढ़ाती हैं चलिए दोस्तों अब बात करते हैं हम उस तरीके के बारे में जिसकी मदद से हम आप उपज को बढ़ा सकते हैं वो भी बिना किसी केमिकल फर्टिलाजर को यूज की है सबसे पहले बात करते हैं यूरिया यूरिया है वो पौदे के ग्रोधियों मदद करती है जड़ों को ड्वलब करती है साथ ही साथ जो है पौदे के पौदे के पौदे के ग्रोधियों मदद करती है जो प्लान ट्रेलिंग होती है उसके अंदर भी यूरिया का बहुत ही इसी चीज को रोपने के लिए वेग्यामिकों ने जो है वीवी वीवी प्रकार के बाइयलोजिकल चीज़े बनाई है जैसे एनपी के लिक्विड हो गया और भी बहुत सारी नहीं जैसे मैं आद्मे UP Robo के बारे में बताने वादा हूँnez शागरीका एक कोपे płरांड है दुस्तो जिसकी फोटो आपके स्क्रीन के उपर लगता है सब्सक्राइब करें तर सिंक्येयुति करें युणको सब्सक्राइब करें जासे हमें पडायोटिक है बाते हैं कि हमारे शरीर को बनते हैं उसी प्रकाar सागरीका जो है यह हमारी बद्लेर को अलगे दिमाने ज़ते थे अदर मदद करेगी और मेल सबसे बाद बताँ है जिस सागरीका को पीओब होता है उस सबसे बड़ी baka गर art affairs दूए अभर आप सागरीका तो गे सपोल सेवाली तो यह करना कैसे हैả हमों तो पचास敢 हम पर सकते हैं जाई की समय भी आप सागरी का लिक्विड का यूज कर सकते हो 250 ml परती एक करके लिसाब से आप इसको खेद में दे सकते हो अगर आप स्प्रे कर रहे हो तो एक चीज का यहां रखने दोस्तों सुब है कि जो ओस है उसे उठने दीजेगा उसके बाद में सागरी का लिक्विड दूसरी बार यूज करना है जब फ्लोरिंग स्टेज स्टार्ट होने वाले मारको देगी इवन वो फोदा गेमों का हो सकता है पास का हो सकता है इसी बीचीज का पहला हो पहला है उसके टीलिंग स्टेज में दूसरा उसके फ्लोरिंग स्टार्ट होने से पहले और तीसरी ब सकते हैं तो चलिए दोस्तों ये बात होगा सागरी का लिक्विड की अब बात करते हैं सागरी का खाद की जो ये वाली है तो दोस्तों ये भी है टिफको का बरांग है मैंने आपको सागरी का लिक्विड की फाइदे बता है सागरी का खाद के फाइदे भी वही है पोदे की ग तो आगे हम बढ़ते हैं इसके यूज के बारे में इसको कैसे उपयोग करना है सागरिया खाद को ये एक पैकेट में पांच किलो आती है और एक एकर के लिए ये आठ से दस किलो बैक के उपर सारी डीटेल लिखी हुई है कि किस तरह इसको यूज करना है कितनी इसकी दोस्ते देनी है और किस किस समय देनी मैं आपको इपर बता दूँ आठ से दस किलो पर एकर इसको यूज करना है तो इसको यूज कितनी बार करना है जैसे सागरिया लिक्विड को हमें तीन बार यूज करना है उसी तरह इस जो सागरिया खाद है इसको कितनी बार यूज करना है पह करना इसे साथ यूरीा जो है इसका भी उसके बाद मैंने एक एकड़के दिसका चिर्काओ किया है इससे जो है क्या फाइदा होने वाला है हमारी फसल को वह है कि यह मतलब सोने पर सुहागा वाली बात हो जाएगी सागरिका जो है खाद है इससे तो हमारा होदे की जो इंस्टिक ग्रोथ होगी ही होगी जो की कुछ ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जो हम अलब नैचुरली नहीं प्रोवाइड कर सकते हैं जो कि सिर्फ योरिया के अंदर कैमितल्स के तरुल दिये जाते हैं तो उन सबी चीज़ें के भी बरभाई हमारा पोदा कर लेगा अगर आप खोई बात अच्छे लगी हो इस वीडि के मिले बिनती है क्योंकि इसी से हमारा उत्सा बढ़ता है हम दोस्तों इस वीडियो मितना ही था मिलते हैं ले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जय जवान जय किसान